Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो प्रीवियस वीडियोस में हम महारस व उपरस को डिटेल में एक्सप्लेन कर चुके हैं, या शॉर्ट में हमसे महारस या उपरस का सिर्फ शोधन या मारण पूछा जाता है तो उसे भी हम प्रीवियस वीडियोस में कवर कर चुके हैं। तो आज का टॉपिक हमारा महारस व उपरस के बाद साधारण रस का है कि अगर हमसे साधारण रस के बारे में 20 मार्क्स या बड़े मार्क्स में पूछा जाता है तो हम उसे कैसे ईज़िली कवर कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का टॉपिक। तो महारस और उपरस के समान ही हमारे साधारण रस की संख्या भी आठ बताई गई है। अब इन साधारण रसों को सीक्वेंस से भी लर्न कर लेते हैं। तो इन्हें सीक्वेंस से लर्न करना क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि जो भी हमारी साधारण रस के शोधन और मारण की ट्रिक होगी वो डायरेक्टली इस सीक्वेंस को रिलेट करेगी, तो इसलिए हमें इस सीक्वेंस से लर्न होना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो इसे सीक्वेंस से लर्न करने के लिए हमने एक ट्रिक भी बनाई है, तो चलो इसे देख लेते हैं। तो हमारी ट्रिक है, कपिल गौरा नाव में कप व अग्नि में सिंदूर डालकर ही मुर्दाघर में जाता है। तो इसे हम ऐसे लर्न रख सकते हैं, कपिल कोई लड़का है और गौरा उसकी कास्ट है, तो वह नाव में कप, उसके पास कोई नाव है, उसमें वह कप और अग्नि में सिंदूर डालकर ही मुर्दाघर में जाता है जहाँ की वो काम करता है। क्या कपिल गौरा कोई लड़का है, वो नाव में कप और अग्नि में सिंदूर डालकर ही मुर्दाघर में जाता है। वह अपने दो काम को करके पहले नाव में कप डालेगा और उसके बाद अग्नि में सिंदूर डालेगा, उसके बाद ही वह मुर्दाघर में अपने काम करने को जाता है। तो चलिए अब इसे डिकोड भी कर लेते हैं। तो कपिल से हमें हमारा कंपिलक साधारण रस इजीली याद आ जाएगा। कपिल से कंपिलक को रिलेट कर सकते हो। गौरा से हम इजीली गौरी पाषाण को रिलेट कर लेंगे। नाव से हमें नौसादर को रिलेट कर लेना है और कप से हम कपर्द या कपर्दिका जो हमारा चौथा साधारण रस है उसको रिलेट कर लेंगे। अग्नि से हमें पांचवा साधारण रस अग्निसार को रिलेट कर लेना है। उसके बाद सिंदूर से हमें इजीली हमारा छठवां साधारण रस गिरी सिंदूर याद आ जाएगा। सिंदूर से गिरी सिंदूर को रिलेट कर लेना है। उसके बाद डालकर से कुछ नहीं, ही से हमें इजीली हमारा सातवां साधारण रस हिंगुल याद आ जाएगा और मुर्दा से हमें मुर्दा संग हमारा आठवां और लास्टवां साधारण रस याद आ जाएगा। तो ये थी हमारी ट्रिक जिससे हमें हमारे साधारण रस तो ईजिली उनके नाम मिल ही जाते हैं, साथ में हमें हमारे साधारण रस का सीक्वेंस भी मिल जाता है। तो हमारे साधारण रस हो जाते हैं कंपिलक, गौरी पाषाण, नौसादर, कपर्द या जिसे हम कपर्दिका भी कहते हैं, अग्निसार, गिरिसिंदूर, हिंगुल और मुर्दा संग।
ये थे हमारे आठ साधारण रस जिनका कि हमें अब नाम मिल चुका है। अब इन्हें डिटेल में भी देख लेते हैं। तो जहाँ पे जो पोर्शन समझाने वाला होगा उसको हम समझाते हुए चलेंगे और जो पोर्शन सिर्फ लर्न करने का है उसे हम स्किप करते हुए चलेंगे। जैसे कि अब चलते हैं कंपिलक हमारे फर्स्ट साधारण रस की ओर। तो नाम, पर्याय, भेद ये सब तो लर्न करने वाला हुआ, भेद तो खैर इसके है नहीं, तो नाम, पर्याय ये सब तो लर्न करने वाला हुआ। और पर्याय में भी मैंने आपको प्रीवियस वीडियोज़ में बताया था कि पर्याय को हमने लिखना ही है, पर्याय बहुत ही ईजी है। सबसे पहले तो जो हमारा साधारण रस, उपरस या महारस होगा, सबसे पहले तो जो भी होगा उसको पहले लिख देना है, उससे रिलेटेड जो भी पर्याय होंगे वो तो हमें ईजिली याद आ जाएंगे। जैसे फर्स्ट कंपिलक है तो कंपिलक को हमने पर्याय में लिखना ही है। उसके बाद रेचन, रोचन, इससे थोड़ा सा रिलेट वाली चीज़ें को लिख लेना है। वैसे ही गौरी पाषाण का अगर पर्याय देख ले तो गौरी पाषाण में गौरी पाषाण को सबसे पहले पर्याय में तो लिखा ही है, उसके बाद उससे रिलेटेड पर्याय को लर्न रख लेना है। वैसे ही अगर नौ सादर में देखें तो नौ सादर में पर्याय में सबसे पहले नौ सादर तो लिखा ही है, उसके बाद नौ सादर से थोड़ा सा रिलेट करने वाला नवसार, नवसार से थोड़ा सा रिलेट करने वाला नरसार, नरसार से थोड़ा सा रिलेट करने वाला निरसार। वैसे ही कपर्द या कपर्दिका में देखें तो इसके पर्याय कपर्द को तो सबसे पहले कपर्द को तो पर्याय में सबसे पहले लिखा ही है, उसके बाद कपर्दी, कपड़ से रिलेटेड हमारा कपर्दी हमें ईजिली याद आ जाएगा, कपर्दिका तो इससे रिलेटेड है ही। वैसे ही अगर अग्नि जार में देखें तो अग्नि जार में सबसे पहले अग्नि जार को तो पर्याय में लिखा ही है, उसके बाद अग्नि से रिलेटेड हमें इजीली अग्नि ज्वाला याद आ जाएगा, अग्नि ज्वाला से रिलेटेड हमें अग्नि निर्यास याद आ जाएगा। वैसे ही गिरी सिंदूर में देखें तो गिरी सिंदूर में सबसे पहले पर्याय में गिरी सिंदूर को तो लिखा ही है, उसके बाद गिरी सिंदूर से इजीली सिंदूर याद आ जाएगा। बोलने का सिंपल मतलब ये हुआ कि जब भी हम पर्याय लिखेंगे तो सबसे पहले जो भी जिस भी वर्ग का जो भी होगा उसे सबसे पहले लिख देना है, उसके बाद उससे रिलेटेड जो भी पर्याय हमें याद आ जाते हैं ईजिली उन्हें याद रख लेना है। और इस फ्लो चार्ट में भी हमने सिर्फ वही पर्याय को रखा है जो कि एक दूसरे से थोड़ा बहुत रिलेट करते हैं। तो पर्याय वाला पॉइंट अब हमारा बिल्कुल क्लियर हो जाता है कि पर्याय हमें कैसे डील करने हैं। तो उसके बाद चलते हैं कि जब भी हम डिटेल में अपने किसी भी वर्क को लिखते हैं तो उसमें हम पांच हेडिंग को लेके चलते हैं। सबसे पहले उसका नाम, नाम में संस्कृत, हिंदी और अंग्रेजी तीनों नाम को हम इंक्लूड कर लेते हैं। उसके बाद पर्याय, पर्याय तो हम देख चुके हैं कि कैसे लिखने हैं। उसके बाद उसके भेद, उसके बाद शोधन और उसके बाद मारण। इतना ही सफिशिएंट है। अगर हमसे डिटेल में कोई सा भी वर्ग पूछा जाता है तो इन पांच पॉइंट में हम अपने वर्ग को डील कर लेंगे। इसके बाद एक एक साधारण रस को देख लेते हैं। तो सबसे पहला हमारा कंपिलक था, तो कंपिलक में नाम, पर्याय ये सब तो लर्न करने वाला पोर्शन हुआ, भेद तो इसके है नहीं। इसके बाद गौरी पाषाण में देखें तो गौरी पाषाण में भी ये पोर्शन लर्न करने वाला हुआ। इसमें थोड़ा सा ट्रिकी हम ये बोल सकते हैं कि गौरी पाषाण को हमें ये तो याद रखना ही है कि गौरी पाषाण को हम हिंदी में सखिया कहते हैं। तो सखिया या सखा या दोस्त अगर साथ हो, उनकी पार्टी दारू के बिना अधूरी है। तो इसके पर्याय हम ऐसे रिलेट कर सकते हैं कि सखिया या सखा से हमें दारू तो इजीली याद आ जाएगा। तो इसके पर्याय दारूमूस, दारूमूसा, शंखमूस ये हैं। तो इसके पर्याय को हम थोड़ा सा यहाँ से रिलेट कर सकते हैं। उसके बाद देख लेते हैं भेद। तो रस रत्न समुच्चय में इसके तीन भेद बताए गए हैं गौरी पाषाण के, स्फटिकाभ, शंखाभ और हरिद्राभ। जो भी इनके नाम है, इनके नाम ही से इनकी आकृति या शेप होती है। जैसे स्फटिकाभ, स्फटिकाभ किसका पर्याय था? हमारा फिटकरी का पर्याय था। तो इसका शेप स्फटिक यानी कि फिटकरी के सदृश या चमकीला होगा। उसके बाद चलते हैं शंखाभ। तो इसकी जो आकृति होगी डायरेक्टली शंख से रिलेट करेगी, तो इसकी आकृति शंख के समान। उसके बाद हरिद्राभ, तो इसकी आकृति हरिद्रा यानी कि हल्दी के समान होगा। और हल्दी कैसे होती है? पीतवर्ण की। तो हमें इसका कलर भी यहाँ से डिटरमाइन कर लेंगे। और वैसे ही स्फटिकाभ यानी कि फिटकरी किस कलर की होती है, तो हमें पता है फिटकरी श्वेत वर्ण की होती है। तो यहाँ से भी इसका कलर हमें पता चल जाता है कि स्फटिका के सदृश है, तो फिटकरी या स्फटिक कैसी होती है, श्वेत वर्ण की होती है। तो यहाँ से हमें इसका कलर भी मिल जाएगा। उसके बाद नवसादर में चलते हैं। तो यार ये पोर्शन तो लर्न करने वाला हुआ, तो इसे हम स्किप करते हुए चलेंगे। शोधन मारण तो हम ट्रिक से देख लेंगे। उसके बाद कपर्द में, इसमें भी ऐसा कुछ ट्रिकी फॉर्म वाला कुछ नहीं है, सारा पोर्शन लर्न करने वाला है, तो इसे भी हम छोड़ते हुए चलेंगे। उसके बाद अग्निसार, गिरिसिंदूर, हिंगुल और मुर्दासंग, इनमें नाम, पर्याय या भेद ये सारा लर्न करने वाला पोर्शन है, तो इसे भी हम स्किप करते हुए चलेंगे जिससे हमारी वीडियो ज़्यादा लॉन्ग ना हो। तो अब चलते हैं अपने सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक की ओर कि हम साधारण रस का शोधन और मारण कैसे ट्रिकी फॉर्म में लर्न कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो हमारे साधारण रस शोधन की ट्रिक है जब जन्म दो नहीं आज। इसे डिकोड भी कर लेते हैं, जैसे हमें इजीली जल याद आ जाएगा। तो जो हमारा फर्स्ट साधारण रस यानी कि कंपिलक है, उसका शोधन जल से होता है। उसके बाद ब से हमें बकरी का दूध इजीली याद आ जाएगा, ब से बकरी का दूध। तो जो हमारा सेकंड महारस हुआ, सेकंड महारस हमारा कौन सा है? गौरी पाषाण। तो गौरी पाषाण का शोधन बकरी के दूध से होता है। उसके बाद फिर ज से हमें फिर से जल को रिलेट कर लेना है, जहाँ भी ज होगा वहाँ से हमें ज से जल को रिलेट कर लेना है। तो हमारा जो तीसरा साधारण रस है उसका शोधन जल से होता है। उसके बाद देख लेते हैं न से जो जन्म में आधा न यहाँ है, उससे हमें नींबू स्वरस को रिलेट कर लेना है। तो जो हमारा चौथा साधारण रस कपड़ या कपर्दिका है, उसका शोधन नींबू स्वरस से इजीली हो जाता है। उसके बाद थोड़ा समझने वाला ये पोर्शन है कि दो जो हमने ये दो नहीं लिखा है, उसके बाद यानी कि चार तक तो हमारे यहाँ कंप्लीट हो जाते हैं, उसके बाद दो नहीं यानी कि पांचवा और छठवां जो बचता है उनका शोधन नहीं बताया गया है, इसलिए हमने दो नहीं लिखा है। मतलब जो हमारा चार तो हमारे यहाँ कंप्लीट हो रहे हैं, उसके बाद जो पांचवा और छठवां बच रहा है उनका शोधन नहीं बताया गया, तो इसलिए हमने दो नहीं लिखा है। ठीक है, छः तक यहाँ कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद सातवें के लिए आ से हमें अदरक स्वरस इजीली याद आ जाएगा। तो हमारा जो सातवां साधारण रस है यानी कि हिंगुल, उसका शोधन अदरक स्वरस से होता है। उसके बाद आठवां और लास्टवां जो हमारा साधारण रस है वो है हमारा मुर्दा संग, जिसका शोधन हमारा ज से हम इजीली जल को रिलेट कर लेंगे। तो हमें हमारे साधारण रस के शोधन द्रव्य तो मिल जाते हैं। अब देख लेते हैं इसे हम लैंग्वेज वाइज कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमारा कंपिलक है, तो कंपिलक का शोधन भी देख लेते हैं। तो कंपिलक में स्टिका चूर्ण आदि कृत्रिम अशुद्धियों को दूर करने के लिए जल तो हमें हमारी ट्रिक से मिल जाएगा, जल में डाल देते हैं जिससे कंपिलक ऊपर तैरता रहता है और स्टिका चूर्ण जल के नीचे बैठकर जम जाता है। फिर ऊपर तैरते कंपिलक को छानकर सुखाने पर शुद्ध हो जाता है। हमें क्या करना है, स्टिका चूर्ण आदि जो कृत्रिम अशुद्धियाँ कंपिलक में पाई जाती है तो हमें कंपिलक को पहले जल में डाल देना है। तो जल में डाल देने के बाद जो कंपिलक होगा वो हमारा ऊपर तैरता रहता है और जो कंपिलक में स्टिका चूर्ण आदि अशुद्धियाँ होती है वो नीचे बैठ जाती है। तो जो वो हमारा शुद्ध कंपिलक ऊपर तैरता रहता है, क्योंकि अशुद्धियाँ तो हमारी नीचे बैठ जाती है, तो जो शुद्ध कंपिलक ऊपर तैरता रहता है उसे छान लेना है और उसे सुखाने पर यह शुद्ध हो जाता है। उसके बाद देखते हैं हमारा दूसरा साधारण रस जो है कि हमारा गौरी पाषाण। तो गौरी पाषाण के लिए ब से हमें इजीली बकरी के दूध को रिलेट कर लेना है। तो गौरी पाषाण का शोधन है बकरी के दूध में दोला यंत्र विधि से एक दिन तक स्वेदन करने पर गौरी पाषाण शुद्ध हो जाता है। क्या करना है, बकरी के दूध में दोला यंत्र विधि से एक दिन तक स्वेदन करने पर गौरी पाषाण शुद्ध हो जाता है। के बाद देखते हैं नौसादर को। तो नौसादर के लिए भी हमारा द्रव्य ज से हमें जल को रिलेट कर लेना है। तो इसका शोधन है, सबसे पहले हमें एक भाग क्या है नौसादर को लेना है और तीन गुना जल में घोलकर वस्त्र से छान करके पात्र में रख ले। फिर पात्र को चूल्हे पर चढ़ाकर तीव्र अग्नि में पाक करने पर जल पूर्णतः जब सूख जाए या शुष्क हो जाता है तो हमारा नौसादर शुद्ध हो जाता है। उसके बाद देखते हैं कपड़ यानी कि कपर्दिका का। तो उसके लिए हमारा जो द्रव्य था तो नौ से हमें नींबू स्वरस को रिलेट कर लेना है। तो क्या करना है हमें, नींबू स्वरस जो हमें ट्रिक से मिल जाता है, नींबू स्वरस में दोला यंत्र विधि से एक प्रहर तक स्वेदन करके उसके बाद उष्ण जल से प्रक्षालन करने पर कपर्द शुद्ध हो जाता है। क्या करना है, सबसे पहले हमें नींबू स्वरस से जो हमें हमारी ट्रिक से मिल जाता है कि नींबू स्वरस से दो यंत्र विधि से एक प्रहर तक स्वेदन करना है। स्वेदन के बाद हमें गर्म जल से या उष्ण जल से धो लेना है। तो उसके बाद हमारा कपर्द या कपर्दिका शुद्ध हो जाता है। उसके बाद देखते हैं हमारे पांचवें साधारण रस अग्निजार का शोधन। तो हमने देखा था कि अग्निजार यानी कि पांचवा जो हमारा साधारण रस है और छठवां जो साधारण रस है उनका शोधन नहीं बताया गया है। तो अग्निजार का शोधन क्यों नहीं बताया गया है? क्योंकि अग्निजार जो है वो प्राकृतिक यानी कि नेचुरली ही शुद्ध पाए जाते हैं, इसलिए इसके शोधन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप ये अग्निजार के शोधन की लैंग्वेज को लर्न भी रख सकते हो या डायरेक्टली लिख भी सकते हो कि अग्निजार का शोधन नहीं होता है क्योंकि यह नेचुरली या प्राकृतिक रूप से ही शुद्ध पाया जाता है, इसीलिए हम इसका शोधन नहीं करते हैं। तो चलिए एक बार इसे रीड भी कर लेते हैं। तो ये कहता है कि अग्निजार के शोधन व मारण का शास्त्रों में वर्णन नहीं मिलता है। क्यों नहीं मिलता है? क्योंकि यह सुगंधित द्रव्य है तथा समुद्र के क्षारीय जल में कई दिन तक पड़े रहने के कारण यह प्राकृतिक शुद्ध हो जाता है, अतः इसका अलग से शोधन की आवश्यकता नहीं होती है। तो हमें अलग से अग्निजार को शोधन करने की ज़रूरत नहीं होती है। उसके बाद चलते हैं हमारे छठवें साधारण रस गिरी सिंदूर की ओर। तो हमने कहा था पांचवा और छठवें का शोधन नहीं है, तो हमें हमारी ट्रिक से डायरेक्टली पता चल जाता है कि छठवां यानी कि गिरी सिंदूर का शोधन नहीं बताया गया है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट साधारण रस हिंगुल की ओर। तो हिंगुल का शोधन द्रव्य हमारा आशा में अदरक स्वरस को रिलेट कर लेना है। तो इसका शोधन है हिंगुल में अदरक स्वरस की सात भावना देकर सुखाने पर हिंगुल शुद्ध हो जाता है। क्या करना है? हिंगुल में अदरक स्वरस की सात भावना देकर सुखाने पर हिंगुल शुद्ध हो जाता है। उसके बाद देखते हैं हमारे आठवां मुर्दासंग का शोधन। तो जिसका शोधन द्रव्य हमें हमारे ट्रिक से मिल जाता है कि जैसे हमें जल को रिलेट कर लेना है। तो इसका शोधन है मुर्दासंग को पीसकर बारीक कपड़ छान चूर्ण बनाए, फिर इस चूर्ण को पंद्रह दिन तक स्वच्छ जल से, जो हमें हमारी ट्रिक से मिल जाता है, स्वच्छ जल से प्रक्षालित करके धूप में सुखाए। इस प्रकार मुर्दासंग शुद्ध हो जाता है। क्या करना है? सबसे पहले हमें मुर्दासंग को इतना बारीक पीसना है कि वह कपड़ छान चूर्ण बन जाए। फिर इस चूर्ण को पंद्रह दिन तक क्या करना है? स्वच्छ जल से धोना है और धूप में सुखाना है और इस प्रकार मुर्दासंग शुद्ध हो जाता है। तो ये था हमारे आठों साधारण रसों के अलग अलग शोधन। तो साधारण रस का एक सामान्य शोधन भी होता है जो कि EXAM में डायरेक्टली इसका क्वेश्चन पूछा जाता है फाइव या थ्री मार्क्स में कि साधारण रसों का सामान्य शोधन बताइए। तो साधारण जो हमारे रस हैं उनका हमने अब तक स्पेशल या स्पेसिफाई शोधन पढ़ा है, क्योंकि पर्टिकुलर जैसे कंपिलक के लिए अलग था, गौरी पाषाण के लिए अलग था, नौसादर के लिए अलग था, कपर्द के लिए अलग था। तो ये सब साधारण रस के स्पेशल शोधन है। अब देख लेते हैं हम साधारण रसों का सामान्य शोधन। तो सामान्य शोधन क्या है इसका? तो साधारण रस के किसी भी द्रव्य को मातुलिंग एवं आद्रक स्वरस की तीन तीन भावना तीन दिनों तक देने पर शुद्ध हो जाते हैं। क्या करना है? साधारण रस के किसी भी द्रव्य, इसीलिए यह सामान्य प्रोसीजर है क्योंकि इसमें हम किसी भी द्रव्य को इंक्लूड कर सकते हैं। जैसे कि पहले हम क्या कर रहे थे, कंपिलक के लिए अलग था, गौरी पाषाण के लिए अलग था, बट जो ये सामान्य या साधारण प्रोसीजर होता है इसमें हम किसी भी द्रव्य को ले सकते हैं। आप कंपिलक को लो, गौरी पाषाण को लो, नौसादर को लो, किसी को भी ले लो, इनसे इनका शोधन हो जाएगा। इसलिए हम इसे सामान्य प्रोसेस कहते हैं। तो क्या करना है कि साधारण रस के किसी भी द्रव्य को मातुलिंग और आद्रक स्वरस की तीन तीन भावना तीन दिनों तक देने पर यह शुद्ध हो जाते हैं।
तो हमारे साधारण रस के हमें सामान्य और स्पेशल या स्पेसिफाई शोधन दोनों मिल जाते हैं। अब देखते हैं साधारण रस का मारण। तो साधारण रस जो है उनका बहुत से द्रव्यों का मारण नहीं बताया गया है, जैसे कंपिलक का मारण नहीं बताया गया है, नौसादर का मारण नहीं बताया गया है, अग्निजार का मारण नहीं बताया गया है, गिरिसिंदूर का भी नहीं बताया गया है, हिंगुल का भी और मुर्दासंग का भी मारण नहीं बताया गया है। सिर्फ हमारे दो साधारण रस है जिनके मारण बताए गए हैं। फर्स्ट है हमारा गौरी पाषाण और सेकंड है हमारा कपड़ या कपड़ दिका। तो अब इन्हें याद कैसे रखें कि यार वो दो कौन से साधारण रस थे जिनका मारण की प्रक्रिया बताई गई है। तो हमें ये हमारी जो साधारण रस की ट्रिक थी उसी से रिलेट कर लेना है। तो हमने देखा था हमारी साधारण रस की ट्रिक क्या थी, जब जन्म दो नहीं आज। तो जो ये दो नहीं है इसी से हमें हमारा मारण के द्रव्य मिल जाएंगे कि जिनका मारण बताया गया है। तो टू इंटू टू कितना होता है, इतना तो हर किसी को आ ही जाता है यार कि फोर होता है। तो हमारे दो मारण द्रव्य, एक जो हमारा सीक्वेंस में दूसरे नंबर पे होगा और एक जो हमारा सीक्वेंस में चौथे नंबर पे होगा। तो दूसरे नंबर पे हमारा कौन सा है, साधारण रस है, तो दूसरे नंबर पर हमारा गौरी पाषाण। और फोर्थ नंबर पर हमारा कौन सा साधारण रस है, फोर्थ नंबर पर हमारा कपड़ या कपड़ दिका है। तो हमें हमारे दो साधारण रस मिल जाते हैं जिनके मारण की प्रक्रिया बताई गई है। तो चलिए अब इनका मारण भी देख लेते हैं। तो गौरी पाषाण या सखिया के मारण की प्रक्रिया है। पहले हमें शुद्ध गौरी पाषाण 10 ग्राम की मात्रा में लेना है। उसके बाद लाजवंती के कल्क के बीच में रखकर स्राव संपुट करें, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, सूखने पर एक किलो उपलों की अग्नि में पाक कर इस प्रकार सात बार पुट देने पर सखियों की भस्म बन जाती है। क्या करना है, हमें पहले शुद्ध जो सखियाँ या गौरी पाषाण है उसको पहले 10 ग्राम की मात्रा में लेना है। उसके बाद जो लाजवंती के कल्क है उसके बीच में रखना है और सराव संपुट करके रख देना है। फिर क्या करना है, जो हमारा एक किलो उपलों का अग्नि में पाक करना है और सात बार पुट देने पर सखियों की भस्म बन जाती है। उसके बाद देख लेते हैं हमारे लास्ट साधारण उपरस जिसके की मारण की प्रक्रिया बताई गई है, जो है हमारा कपड़ दिया कपड़दिका। तो हमें क्या करना है, अग्नि के धधकते कोयलों में कपड़दिकाओं को रखकर धमन यानी कि जलाना है। उसके बाद कपड़दिकाएँ स्वांगसित हो जाने पर चूर्ण रूप हो जाती है। तो इस प्रकार कपड़ की भस्म हो जाती है। हमें क्या करना है, सबसे पहले कपड़दिकाओं को धधकते कोयले मतलब गर्म कोयलों पे रख देना है। उसके बाद जो कपड़दिका है उन्हें स्वांगसित मतलब जब तक कि वह खुद से ठंडी न हो जाए उसे हम स्वांगसित कहते हैं। तो जब कपड़दिकाएँ स्वांगसित हो जाती है उसके बाद वह खुद चूर्ण रूप में हो जाती है और इस प्रकार हमारी कपड़ की भस्म बन जाती है। तो मारण तो हमें सिर्फ दो ही लर्न करने थे, उनमें भी कपर्दिका वाला तो इजी है कि सबसे पहले हमें उसे अग्नि के कोयले पे रख देना है, उसके बाद उसे सांसित होने को छोड़ देना है और वह चूर्ण रूप हो जाती है और उसी से हम उसकी भस्म को प्राप्त कर लेते हैं। तो गौरी पाषाण जो है वो थोड़ा सा लर्न करने वाला है, उसमें हमें जो लाजवंती का कल्क है उसे थोड़ा सा लर्न करना है कि हमें लाजवंती के कल के बीच में रखकर उसके बाद स्राव संपुट करना है। तो ये लाजवंती थोड़ा सा लर्न करने वाला है, बाद बाकी मारण हमारा ऐसी नॉर्मली कवर हो जाता है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक जो यहीं कवर होता है। सो होप कि आप लोगों के लिए ये वीडियो थोड़ी भी यूज़फुल हो। So please like, comment and subscribe my YouTube channel.